स्टाफ सेलेक्शन कमिशन, SSC है रिलिस्ट नोटिफिकेशन पॉर MTS एक्जामनेशन, मल्टि टास्टिंग इग्जाम बट नॉन टेक्निकल, तो सबसे पहले यहां पे हम वन बाई वन हर चीज को डिसकस करेंगे, फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो गया है, फॉर्म फिल करने का जो लास्ट डेट है, that is 30 April, मतलब कि आज से लेके 30 अप्रेल तक आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, आपका जो पेमेंट है, जनरल और OBC के लिए 100 रूपीज है, SSC, ST के लिए 0 है, और जितने भी फिमेल कंडेट्स ह कोई भी यहाँ पे फी नहीं लगेगा application के लिए, अब जो इसका paper 1 है, वो जो date दी गई है tentative, वो July 2022 दी गई है, मतलब कि July के महीने में 2022 में इसका paper 1 होगा, लेकिन paper 2 की exam date अभी notified नहीं की गई है, notified soon वहाँ पे आपको show कर रहा है, ठीक है, minimum age क्या है, so minimum age जो है वो 18 year है, और maximum age है, 25 to 27 है, department wise यह vary करेगा, अब यहाँ पे अगर मैं post की बात करो, तो multitasking staff, MTS, non technical की जो post है, वो कुल कितनी है, इसकी भी जानकारी अभी नहीं दी गई है, total post की जानकारी coming soon बता रहा है, लेकिन हाँ, यह बताया है कि MTS के non technical की post के लिए, कोई भी जो है, जो recognized board से 10th pass किया है, वो इसको fill कर सकता है, हवलदार की post जो है, वो total 3630 है, मतलब 3630 post है, अब इसकी eligibility आपको ध्यान से सुननी है, eligibility है, यहाँ पे class 10th आपका पास होना चाहिए, किसी भी recognized board of India, अब हवलदार की post के लिए, walking के लिए कुछ measurement इनोंने set किया है, कि जो walking है, उसकी speed male की होनी मतलब 15 minutes में 1600 meter चलना है male को, तो हो eligible है, और 1 km 20 minute में female को चलना है, तो हो eligible है, I am repeating, male 1600 meter in 15 minute, female 1 km in 20 minute, cycling का criteria दिया है, male 8 km in 30 minute, आदे घंटे में male को 8 km cycling करनी होगी, female को 3 km in 25 minute, हाइट और चेस्ट की भी यहाँ पे मिजरमेंट्स है, मेल के जो हाइट और चेस्ट का मिजरमेंट दिया है, that is 157.5 cm for height और 76-81 cm chest, फिमेल का 152 cm height होनी चाहिए, ठीक है, तो यह क्राइटेरिया है, हवलदार के लिए, टोटल 363 पोस्ट है, MTS के लिए कितनी पोस्ट है, उसके के लिए भी कोई notification यहाँ पे नहीं है, soon वहाँ पे लिखके आ रहा है, इसके अलावा state-wise अलग-अलग यहाँ पे, मतलब की code भी दिये गए है, ठीक है, MTS के लिए और हवलदार के लिए वो भी आप online site पे जाके चेक कर सकते हो, SSC के, और इन्होंने tweet करके बगाइदा पुर झाल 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 झाल